नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 2 जून 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। सबसे पहली न्यूज़ ये है कि नैक के द्वारा एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और उसका ये और उस कमेटी के द्वारा ये कहा गया है कि कॉलेज के जो पेपर्स होते हैं बोलो उनमें 10% वेटेज उन क्वेश्चंस को दिया जाए जो क्वेश्चन क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट करें। तो इस न्यूज़ को एक बार देखते हैं। तो न्यूज़ है National Assessment and Accreditation Council. देखो ये जो बॉडी है इसका काम क्या होता है कि जो भी हमारे यहाँ पर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज करवाने वाली इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, उनके मिनिमम स्टैंडर्ड्स को चेक करने का काम करती है, जिससे कि एडिक्वेट स्टैंडर्ड की एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके हमारे जो भी बच्चे हैं उनको, जो भी ग्रेजुएशन गेन कर रहे हैं उनको। तो वो स्टैंडर्ड्स फिक्स करने का काम करती है ये National Assessment and Accreditation Council. तो ऐसे में इसके द्वारा एक एक्सपर्ट पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया गया और उस एक्सपर्ट पैनल ने क्या कह दिया कि कॉलेज लेवल के जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें 10% जो पेपर का वेटेज है ना वो आप दो किसको, हाई और हायर ऑर्डर कॉग्निशन को। अब ये हायर ऑर्डर कॉग्निशन क्या होता है, इसके लिए क्या बताया एक्सपर्ट्स ने, इसका मतलब ये होता है कि एक इंडिविजुअल जिसके पास में नॉलेज है, एकेडमिक नॉलेज है, और वो अपने स्पोकन, रिटन किसी भी मैनर में अपने नॉलेज को डिलीवर कर सके। हायर ऑर्डर लिटरेसी का मतलब हो गया ऐसी एबिलिटी जिसमें वो कम्युनिकेट कर सके अपने नॉलेज की बातों को। दूसरा, अगर कहीं पे कोडेड फॉर्म में न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन लिखी हुई है तो उसको देख करके वो अंडरस्टैंड कर सके। तो इस तरीके से जैसे क्वांट एप्ट वाला कॉन्सेप्ट होता है ना, इस तरीके से रीजनिंग वाला, इस तरीके से बोले एक हायर लेवल थिंकिंग लेवल को प्रोड्यूस एक तरीके से क्रिएट करना एक इंडिविजुअल में, तब जा कर के बोले एक अंडरस्टैंडिंग बन पाएगी। तो ये एक चीज़ ऐड करने की बात कर दी है, ठीक है। बेसिकली अगर देखें तो जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो कि 2020 में रिलीज़ हुई है उसमें ये चीज़ एनविसाज की हुई है कि हायर ऑर्डर कॉग्निशन डेवलप करना है हमें स्टूडेंट्स में। देखा जाए तो इस कमेटी ने ये जो प्रपोजल दिया ना 10% मार्क्स के वेटेज का, ये किस बेसिस पे दिया है? देखो इसी साल 2022 के शुरुआत में पैक का प्रोविज़न आया था। That means एक तरीके से प्रो, प्रोविजनल एक्रेडिटेशन सिस्टम शुरू किया गया था कॉलेजेस के लिए। इसमें क्या होता है कि एक्रेडिटेशन देने के लिए यूजीसी और नैक दोनों क्या करती हैं, कॉलेज में जाती हैं, यूनिवर्सिटी में जाती हैं, सर्वे करती हैं कि भाई क्या लेवल की एजुकेशन वो दे रहे हैं। अगर एजुकेशन लेवल इनके स्टैंडर्ड से कम है तो ये एक्रेडिटेशन नहीं देंगे, और अगर स्टैंडर्ड से अप है तो एक्रेडिटेशन ये दे देंगे। बट विजिट करने से पहले ये देखा जाता है, ये देखा जाता था कि भाई छः साल, छः साल तो हो गए हैं ना उस पर्टिकुलर कॉलेज को रन होते हुए, तब जा कर के वो नैक और यूजीसी जो है वो विजिट पे जाया करते थे। पर अब क्या है, इसकी वजह से क्या होते थे कि बहुत सारे कॉलेजेस अप्लाई ही नहीं करते थे, ठीक है, ऐसे ही टाइम बीत जाता था। तो ऐसे में एजुकेशन लेवल का, एजुकेशन का जो स्टैंडर्ड है वो वीक कंटिन्यू होता चला जा रहा था। तो उसको ठीक करने के लिए अभी इसी साल के शुरुआत में क्या कर दिया था, प्रोविजनल एक्रेडिटेशन सिस्टम शुरू कर दिया कि भाई चलो ठीक है, कोई भी कॉलेज जिसने एक कैलेंडर, एक एकेडमिक ईयर कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, तो उसको भी दो साल के लिए एक्रेडिटेशन या अप्रूवल दे दिया जाएगा। किसके द्वारा? नैक के द्वारा। तो ऐसे में आप देखो कि एनरोलमेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटी और कॉलेज वाले हैं वो बुला लेंगे अपने आप ही कि आओ हमारे यहाँ पर और विजिट करो और हमें दो। तो एक बार में प्रोविजनल एक्रेडिटेशन मिलता है दो साल के लिए, ठीक है। तो इससे क्या है कि एक बार आइडिया लग जाए यूनिवर्सिटी को, कॉलेज को कि भाई किन स्टैंडर्ड्स को हमें मेंटेन करना होगा एजुकेशन में, जिससे कि बच्चों के लिए लेबोरेटरी फैसिलिटी है कि नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा है, टीचिंग स्टाफ किस लेवल का है, वो सारी चीज़ें चेक होती हैं। तो उससे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो एक क्लियर हो पाता है। तो वो चीज़ इंश्योर करने के लिए जो नैक के द्वारा एक्रेडिटेशन दिया जाता है उसको थोड़ा सा कहते हैं ना कि एक ट्रायल बेस पे कि हाँ भाई कॉलेज एक ट्रायल करके देख ले दो साल का, उसमें ये पता पड़ जाएगा कि क्या-क्या स्टैंडर्ड्स मेंटेन करने की ज़रूरत होती है अगर नैक के एक्रेडिटेशन को कंटिन्यू करना है तो, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर नैक के इस एक्सपर्ट पैनल ने बोली है। आगे चलते हैं, अगली न्यूज़ है हर घर, हर घर दस्तक 2.0। ये देखो कोविड वैक्सीनेशन से रिलेटेड है, ये ध्यान रखना, हर घर दस्तक। वैसे हर घर दस्तक 1.0 कैंपेन है वो नवंबर 2021 में कंडक्ट हो चुका है। अब ये 2.0 है, सेकंड इसका पार्ट स्टार्ट हो गया है वेंसडे को। इसका काम क्या है जी, घर घर जा कर के एलिजिबल बेनिफिशियरीज जो भी हैं उनको कोविड वैक्सीन देना, और मेन फोकस रहेगा 12 से 14 साल के बच्चे, और इसके अलावा 60 साल से ज़्यादा उम्र के जो लोग भी जिन्होंने दो डोज ऑलरेडी ले ली है वैक्सीन की, उनको प्रिकॉशनरी डोज प्रोवाइड करना। ये दो महीने का कैंपेन रहेगा, 1 जून से लेकर के जुलाई 31 तक ये चलेगा, ठीक है। तो हर घर दस्तक कैंपेन याद रखना आप। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम आगे एक्सप्लेन पेज पे। देखो एक्सप्लेन पेज पे जो आर्टिकल है उनमें पहला आर्टिकल है यूनिकॉर्न से रिलेटेड। अभी रिसेंटली जो मन की बात एपिसोड आया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का, तो उसमें उन्होंने यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स के बारे में मेंशन किया था। तो देख लेते हैं क्या है इसमें।
बेसिकली नरेंद्र मोदी जी ने ये अपने स्टेटमेंट में ये कहा था कि स्टार्टअप इकोसिस्टम हमारे देश में लगातार बढ़ रहा है और आज के टाइम पे हमारे देश में 100 ऐसे यूनिकॉर्न्स हैं जिनकी वर्थ 300 बिलियन से भी ज़्यादा है, ठीक है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा फिगर है। ऐसे में सवाल ये आता है कि यूनिकॉर्न कंपनीज होती कौन सी है। देखो, unicorn companies privately held, privately मतलब प्राइवेट इंडिविजुअल्स की ऑनरशिप होती है, venture capital backing that means investment किसी दूसरी कंपनी का भी होता है उसमें, और उनकी वैल्यू अगर एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा की हो जाए, जिन कंपनियों की हम बात कर रहे हैं वो यूनिकॉर्न कंपनी हो जाएगी। तो अगर देखा जाए तो यूनिकॉर्न कंपनीज में ये देखा जाता है कि पोटेंशियल कितना क्या है। एक तो परफॉर्मेंस अभी तक कितनी रही है, वैल्यूएशन जो है उसमें कर के एक होता ना कि केवल करंट फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के हिसाब से देखा जाता है, ऐसा नहीं है। इसमें ये देखा जाता है कि ओवरऑल ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, अभी तक क्या परफॉर्मेंस दे दी है, इन्वेस्टर कितना क्या अट्रैक्ट हो रहे हैं, कितना वहाँ पर इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है। तो इन सारी चीज़ों को देख करके ओवरऑल निकाला जाता है एवरेज कि हाँ जी वन बिलियन वर्थ तो मिनिमम आप मान के ही चलो, तो वो कंपनियाँ हो जाती हैं यूनिकॉर्न। ये जो टर्म है यूनिकॉर्न, ये American venture capitalist Alan Lee ने दिया था 2013 में, ठीक है। इन्होंने एक बुक लिखी थी, या मतलब एक आर्टिकल लिखा था इन्होंने basically, welcome to the unicorn club, learning from billion dollar startups, ठीक है। तो इसके अंडर में बताया था इन्होंने। उस टाइम पर यूनिकॉर्न कंपनीज बहुत रेयर हुआ करती थी, आजकल तो गिनती ही नहीं है। इंडिया में आप खुद देख सकते हो कितनी यूनिकॉर्न कंपनीज हो चुकी हैं, ठीक है जी। इसके अलावा देखा जाए तो यूनिकॉर्न कंपनीज ज़्यादातर हमारे यहाँ पर डिजिटल सेगमेंट में ज़्यादा प्रमोट हुई है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो ये डेटा यहाँ पर है हमारे पास में इन्वेस्ट इंडिया की वेबसाइट से। इन्वेस्ट इंडिया जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए national investment promotion and facilitation agency का काम करती है। मतलब ये, ये ऐसी एजेंसी है जो कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करवाती है, ठीक है ना। तो इन्वेस्ट इंडिया के लिए एक बार UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर पढ़ लेना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है ये। तो ऐसे में 2021, 2020 और 2019 की अगर बात करें तो हमारे यहाँ पर इंडियन यूनिकॉर्न जिनका जन्म हुआ हो, मतलब शुरू हुई हो, यूनिकॉर्न की कैटेगरी में आने वाली कंपनियाँ 2019 में केवल 7 थी, 2020 में 11 और 2021 में 44। तो आप देख सकते हो कि ग्राफ है वो लगातार बढ़ रहा है यूनिकॉर्न कंपनीज की अगर नंबर्स की बात की जाए इंडिया में। फिर बात आती है कि एक कंपनी जो यूनिकॉर्न बन गई तो उसकी वर्थ तो हमने क्या बात की, unite USD, USD, one billion dollars, ठीक है, वन बिलियन यूएसडी, यूएसडी मतलब यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर्स। अब आप देखो अगर वही कंपनी और ग्रोथ, ग्रोथ करके और 10 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की वैल्यू अगर गेन कर ले तो वो कंपनी हो जाती है डेकाकॉर्न, ठीक है, डेकाकॉर्न। ऐसे में मई 2022 में ऐसी 47 कंपनीज हैं ठीक है ना, जिन्होंने डेकाकॉर्न लेवल का अचीव किया है अपना टैग, ठीक है, वर्ल्ड ओवर, ठीक है। और वर्ल्ड ओवर में से इंडिया की चार कंपनीज हैं और वो चारों कंपनीज का नाम आप कहीं ना कहीं सुनते रहते हो, फ्लिपकार्ट, बाईजूस, नाइका, स्विगी, ठीक है। तो ये थोड़ी सी चीज़ थी। इन्वेस्ट इंडिया के बारे में एक बार आप ज़रूर पढ़ोगे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है कि अभी लिक्विड यूरिया लॉन्च हो चुका है, तो ये कैसे कन्वेंशनल यूरिया, यूरिया जो दाने दाने वाइट वाइट से दाने होते हैं, उससे कैसे डिफरेंट है जो कन्वेंशनली यूरिया यूज़ होती है, केमिकल फर्टिलाइज़र, ठीक है। तो देखते हैं। देखो, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी पिछले हफ्ते ही कंट्री का पहला लिक्विड नैनो यूरिया लॉन्च किया है, ठीक है। कहाँ पे? कल्लोल, गुजरात में, वहीं पर प्लांट है इफ्को का, उसी से। अब आप देखो इसमें ये जो कन्वेंशनल यूरिया हम यूज़ करते हैं, जो नॉर्मली दानेदार जो आती है ना, उसकी बजाय अब इसको यूज़ किया जाएगा, तो ये सब्सटीट्यूट के तौर पे एक ऑप्शन निकल रहा है। फ़ायदे क्या क्या हैं? सबसे पहला फ़ायदा कॉस्ट इफेक्टिव। इफ्को ने जिसने प्रोड्यूस किया है इस नैनो यूरिया को, उसने ये बताया कि आधा लीटर जो है बॉटल इस नैनो यूरिया की, बोले ये दो सौ चालीस रुपये की आती है और इसमें कोई सब्सिडी इंक्लूडेड नहीं है, सब्सिडी नहीं है अभी तक, ठीक है। जबकि दूसरी तरफ जो फार्मर्स जो रेगुलर बेसिस पे यूरिया ख़रीदते हैं वो तीन सौ रुपये का एक पचास किलोग्राम का बैग आता है, जिसमें बहुत ज़्यादा सब्सिडी देनी पड़ती है गवर्नमेंट को, और सब्सिडी देने के चलते सरकार को कितना लोड उठाना पड़ता है, लगभग दो लाख करोड़ रुपए का एक साल में। तो बोले एक तो ये फ़ायदा हो रहा है कि यहाँ पर बिना सब्सिडी के दो सौ चालीस रुपये में एक आधा लीटर का बॉटल तैयार हो रहा है, और इधर पचास किलोग्राम पर तीन सौ रुपये आप दे रहे हो, और तीन सौ रुपये में ये पचास किलोग्राम की रेट अगर इंटरनेशनल मार्केट में देखोगे ना, तो यहाँ पर आप देखो पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये के लगभग है। तो आप देख लो कितना ज़्यादा सब्सिडी दी जा रही है, कहाँ तीन सौ रुपये, कहाँ चार हज़ार रुपये, सैंतीस सौ, बत्तीस सौ से लेकर के सैंतीस सौ रुपये तक की सब्सिडी देती है गवर्नमेंट, तो बहुत खर्चा हो जाता है। ये प्रोडक्ट तैयार किसने किया है? ये देखो प्रोडक्ट तैयार किया है इफ्को की नैनो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर, कहाँ पे? कलोल, गुजरात में। काम कैसे करेगी? देखो यूरिया की अगर बात करें तो प्लांट को नाइट्रोजन देने का काम करती है ये, ठीक है। लिक्विड नैनो यूरिया की अगर बात करें तो इसमें जितना भी वॉल्यूम आप लोगे, ठीक है, उस वॉल्यूम का फोर परसेंट कंटेंट है वो नाइट्रोजन होता है, ठीक है। और वो नाइट्रोजन किस फॉर्म में होगा? नैनो पार्टिकल्स, बहुत ही माइन्यूट पार्टिकल्स हो गए। एफिशिएंसी की बात करें तो नैनो यूरिया की एफिशिएंसी आती है eighty five point nine, eighty five से नाइन्टी परसेंट तक, जबकि कन्वेंशनल यूरिया में एफिशिएंसी कितनी है? Only twenty five percent. Conventional urea apply करने का तरीका आपको पता है कि वो हाथ एक बैग भर लेते हैं और हाथों से छिड़कते रहते हैं, ऐसे स्कैटर करते हैं, जैसे दाने डालते हैं ना कबूतर को, इनको उस तरीके से।
और दूसरी उसमें नुकसान क्या होता है कन्वेंशनल में कि वो जैसे ही जाके गिरेगी तो बहुत सारा कंटेंट यूरिया का तो वेपराइज्ड हो जाएगा, ठीक है, हीट की वजह से, पानी में मिलने की वजह से, फिर उसके बाद में हीटअप होकर के उड़ जाता है, ठीक है, गैस के फॉर्म में। इसकी वजह से नाइट्रोजन पॉल्यूशन भी होता है, एयर पॉल्यूशन। दूसरा, मान लो इरिगेशन आपने दिया तो पानी देने के बाद में वो जो दाना आपने फेंका था वो पानी के साथ मिक्स होगा, लिक्विड बनेगा उसका, तो वो भी क्या फिर पानी के साथ में बह जाता है, प्लांट के लिए इतना यूज़फुल नहीं होता। तो ऐसे में नुकसान बहुत होता है, तभी तो 25% एफिशिएंसी आ रही है। जबकि लिक्विड नैनो यूरिया जो स्प्रे की जाती है, स्प्रे करने वाली जो बॉटल आती है बैग पे लगा करके फार्मर फिर वो स्प्रे करते हैं, उसमें क्या करते हैं, पानी में डाला जा सकता है। जैसे कि हर एक लीटर में लगभग 2 से 4 एम एल नैनो यूरिया आप डालो, मिक्स कर लो पानी में, ठीक है, और फिर उसको स्प्रे कर दो। स्प्रे सीधा पत्तियों पे करना, पत्तियां सीधी एब्जॉर्ब कर लेगी उस नैनो यूरिया को, ऐसा नहीं कि मिट्टी में डाला गया और मिट्टी से फिर मिक्स होकर के। तो बोला इससे फ़ायदा ये होगा कि एक तो पोल्यूशन अपने आप रुक गया भाई, सॉइल की क्वालिटी नहीं बिगड़ेगी, ओवर यूसेज ऑफ यूरिया इसकी वजह से कितना ज़्यादा केमिकल, अ, पोल्यूशन बढ़ता चला जा रहा है सॉइल का, वो भी बच पाएगी। साथ में एक्टिव ग्रोथ के टाइम पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, कम क्वांटिटी में अच्छा आउटकम मिलने के चांसेस, ठीक है। फार्मर्स को टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। इसकी जो शेल्फ लाइफ है ये एक साल तक की है, मतलब ख़रीदो रख लो आराम से, दोनों सीज़न खरीफ और रबी की सीज़न की दोनों की एक साथ खरीद के रख लो अपने पास में और डाल दो फिर आराम से टाइम के हिसाब से, ठीक है ना। इसके अलावा देखा जाए इसमें गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन कौन सा, कृषि विज्ञान केंद्र जो कि Indian Council of Agriculture Research के अंडर आता है, उसके साथ कोलैबोरेशन में ये डेवलप किया गया है इफ्को के द्वारा, ठीक है जी। और टेस्ट, अ, टेस्टिंग की गई है 90 से ज़्यादा क्रॉप्स पर और अलग-अलग एरियाज़ में, अलग-अलग लोकेशन, अलग-अलग क्लाइमेटिक सिचुएशन में। इसके अलावा फ़ायदा एक आपको पता है, सब्सिडी कितनी कम देनी पड़ेगी, तो कितना बेनिफिट होगा। एक अनबैलेंस्ड और इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ जो होता है कन्वेंशनल यूरिया का, कि खाद कोई सा भी चाहिए उठा के यूरिया डाल दिया, तो उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है, ठीक है ना। तो बोलो वो कंट्रोल हो पाएगा, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, सॉइल की क्वालिटी बेकार नहीं हो पाएगी, वाटर और एयर पॉल्यूशन को भी हम कंट्रोल पर कर पाएंगे। क्योंकि सीधी सी बात है कि अब पत्ती पे ही सीधा छिड़काव हो गया उसका, स्प्रे आपने कर दिया तो वो एब्जॉर्ब वहीं की वहीं कर लेगी। जबकि अगर सॉइल में आपने यूरिया डाला तो मान लो कि बारिश आ गई बहुत तेज़ और वो यूरिया पानी के साथ मिक्स होकर के आसपास में कोई रिवर है, कोई लेक है, वहाँ जाकर उसको पॉल्यूट कर सकती है, तो उन चीज़ों को रोकने में भी सहायता मिलेगी। फिर आ जाओ प्रोडक्शन की। देखो इफ्को का जो कल्लोल का प्लांट है ये नैनो यूरिया प्लांट ही है।
इसको शुरू कर दिया था अगस्त 2021 में और प्रोडक्शन अच्छा खासा हो रहा है। बताया जा रहा है पर डे लगभग 2 लाख बॉटल्स तैयार की जा सकती है। तो ये है पूरा, इसको बोलते हैं फर्टिगेशन। वैसे तो फर्टिगेशन नहीं बोलेंगे इसको, खैर स्प्रे किया जा रहा है, पानी के साथ मिक्स नहीं किया जा रहा, बेसिकली स्प्रे किया जा रहा है इसको। खैर कोई नहीं, ये था हमारा नैनो यूरिया से रिलेटेड आर्टिकल। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो आर्टिकल है the case for 6 air bags. देखो एक गाड़ी है, कोई भी कार है, उसमें ड्राइवर के अलावा अगर 8 जने बैठते हैं तो अभी ये चीज़ इशू की गई है गाइडलाइंस कि भाई, अ, कम से कम 6 एयर बैग्स तो होने चाहिए। 2 तो फ्रंट हो गए, ठीक है, एक स्टीयरिंग पर, एक लेफ्ट साइड में जो बैठता है पैसेंजर उसके लिए, 2 इधर से ड्रॉप वाले हो जाते हैं, साइड से खुलने वाले अगर कहीं पे गाड़ी कोलाइड करती है तो, ठीक है, और 2 इधर हो जाएंगे। तो इस तरीके से ओवरऑल 6 एयर बैग्स की यहाँ पे बात की जा रही है। इससे क्या होता है, सीधी सी बात है कि जैसे ये इंडिविजुअल बैठ के बैठा हुआ दिखाई दे रहा है तो इसमें इम्पैक्ट पर्टिकुलर एक पॉइंट पे जा रहा है। ये स्टीयरिंग से मान लो गाड़ी कोलाइड कर गई, कोलाइड करने के बाद में ये सीधा मुंह जा कर के लग रहा है, तो सारा फोर्स एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके लगेगा। तो आप देख सकते हो कि कितना सरफेस एरिया कम है, तो डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा हैं, इंजरी बहुत ज़्यादा हो सकती है। जबकि यहाँ पर जब ये एयर बैग निकल जाता है तो उसके बाद में ये सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा निकल जाता है, तो ऐसे में डैमेज होने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं। तो इस तरीके से एयर बैग जो है वो सेफ्टी का एक सेटअप प्रोवाइड करता है। अब बात ये आती है कि इंडिया में 6 एयर बैग्स के अगर सिस्टम को इम्पोज किया जाता है कंपनीज पे या उनको फॉलो करने के लिए बोला जाता है, तो इसके, इसमें नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि महंगी हो जाएगी बोला कारें, और इंडिया में लोग सेफ्टी से पहले ये देखते हैं एसी कैसा है, आ, सेंट्रल लॉक लगता है कि नहीं लगता, ठीक है, ये सारी चीज़ें देखते हैं। बोले सेफ्टी या एयर बैग्स के बारे में तो नंबर 8वें नंबर पे बोला डिटेलिंग आती है। बट जनवरी 14 की अगर बात करें तो हमारे जो road transport and highway minister हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने ट्वीट, ट्वीट किया था कि भाई हम सेफ्टी को एनहेंस करना चाहते हैं मोटर व्हीकल्स में, तो ऐसे व्हीकल जिनमें 8 पैसेंजर्स जाते हैं उनको 6 एयर बैग जो है वो कंपल्सरीली इंस्टॉल करने होंगे। अब देखो ये एयर बैग कैसे काम करता है वो ऑलरेडी हम देख चुके हैं। अब व्हीकल जो 8 पैसेंजर्स को लेके, देखो पैसेंजर व्हीकल होते हैं उनको एम कैटेगरी व्हीकल बोला जाता है, ठीक है, और एम वन कैटेगरी में जो 8 पैसेंजर्स तक लेकर के जाते हैं, ठीक है, जो भी आप देख सकते हो हमारी जो प्राइवेट कार्स होती हैं ये लगभग 5 6 7 8 तक जाती है मैक्सिमम, तो इनको कैटेगरी एम वन में डाल दिया जाता है। ओके, एम कैटेगरी में कौन आ गए? वो व्हीकल्स जिनमें चार, चार व्हील्स होते हैं और पैसेंजर्स को ले जाने का काम करते हैं, 4 व्हीलर आ गए इन शॉर्ट। ओके, फिर इसके अलावा अगर देखें तो होमोलोगेशन, होमोलोगेशन, अ, का है क्या मतलब? देखो होमोलोगेशन बेसिकली एक प्रोसेस है जिसमें सर्टिफाई किया जाएगा कि भाई कोई भी व्हीकल जो है वो रोड वर्दी है कि नहीं, रोड पे चलने लायक है भी या नहीं, जिसमें सर्टेन क्राइटेरियाज फिक्स किए होंगे, जिसमें ये देखा जाएगा सेफ्टी वाइज, और ये होती है ना टेस्टिंग होती है, कॉलिजन टेस्ट और वो सारा, वो नॉर्म्स अगर क्लियर हो जाए तो ठीक है। इस और वो सेफ्टी और रोड वर्दीनेस किसके बेसिस पे देखा जाएगा? सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स के बेसिस पे, ठीक है ना, कोई प्राइवेट एजेंसी का नहीं है, ये रूल्स के हिसाब से देखा जाएगा। इंडिया की बात करें तो इंडिया में कार्स बहुत ही कम सेफ्टी फीचर वाली होती है, हमें पता है। कारण क्या होता है, इंटरनेशनली भी अच्छी अच्छी कंपनियाँ जो बढ़िया कार बनाती है ना, वो भी इंडिया में आकर के सेफ्टी फीचर्स को रिड्यूस कर देती है, क्योंकि वो कारें फिर इंडिया में आके बहुत महंगी हो जाती हैं और हम पहले पैसे को देखते हैं, तो ऐसे में वो सस्ती कर दी जाती है। जबकि अगर हम वेरिएंट्स की बात करें, जैसे हैचबैक वेरिएंट की बात करें, जैसे ऑल्टो आती है मारुति सुजुकी की, या फिर ह्युंडई की आप मानो या आती है, क्या नाम है इसका, सेंट्रो, या फिर और दूसरी कोई गाड़ी आजकल तो बंद हो गई, ईओन, ये छोटी गाड़ियाँ हैं बहुत, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लाइट होती हैं, ठीक है, हम प्राइस को देख करके फिर परचेज़ करते हैं, सेफ्टी नॉर्म्स के ऊपर ध्यान नहीं देते। तो बस यही एक बोन ऑफ कंटेंशन बन रही है कि भाई कॉस्ट राइज हो जाएगी अगर हम लोग छः सेफ्टी बैग्स अगर दे देते हैं तो। रही सही में आपको पता है कि अभी कंपनीज़ को इंडिया में थोड़ा चैलेंज ये भी देखने को मिल रहा है, जो B S Bharat standard six level के जो एमिशन नॉर्म्स हैं उनके लिए जो फ्यूल की रिक्वायरमेंट है उसकी अगर हम बात करें तो ऐसी परिस्थितियों में पहले से ही बोले कंपनीज़ के सामने चैलेंज है। एक तो कैफ़े स्टैंडर्ड्स, कैफ़े का मतलब हो गया कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट एवरेज फ्यूल इकोनॉमी, और एक हो गया भारत स्टैंडर्ड सिक्स। बोले इन दोनों को इम्प्लीमेंट करने में बहुत पैसा खर्च हो रहा है पहले ही। खैर बी एस सिक्स और कैफ़े, इन दोनों के बारे में UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार देख लेना भाई। बस यही चल रहा है इशू, और तो कुछ खास है नहीं। आगे चलते हैं। फिर हम आगे इकोनॉमी पेज पे देखो, अमिताभ कांत, ये सीईओ है नीति आयोग के, इनके द्वारा ये कहा गया है कि आधार कार्ड, आधार बेस अवेलेबल होने की वजह से गवर्नमेंट ने लगभग दो लाख करोड़ रुपए तक का खर्चा जो है वो बचा लिया। तो ये कैसे? देखो आज हमारे देश में सवा तीन, तीन सौ पंद्रह के लगभग तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम चलाई जा रही है, पाँच सौ के लगभग स्टेट गवर्नमेंट्स के लेवल पे स्कीम चल रही है, और इन स्कीम्स में बेनिफिशरीज़ को आइडेंटिफाई करना, उनके अकाउंट में बिना किसी लीकेज के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना, ये तभी पॉसिबल हो पाया जब एक आधार कार्ड जैसा हमारे पास प्लेटफॉर्म अवेलेबल हो। तो अमिताभ कांत जी का ये कहना है कि वर्ल्ड में जितने भी बायोमेट्रिक बेस्ड आइडेंटिटी प्रोग्राम्स हैं उनमें से one of the most successful program is Aadhaar program, जिसके बेसिस पे दो लाख करोड़ रुपए तक का फ़ायदा गवर्नमेंट ने कर लिया है। तो ऐसे में आप एक काम कर लो, आधार जो है ना सिस्टम, इसके बारे में एक बार UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से रिवाइज कर लो अच्छे से, ठीक है जी। इसके आगे देखें, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया है जो कि direct to direct broadcast of smartphones पर अपना डिटेल प्रोवाइड करेगा। बेसिकली आपको पता है कि हमारे देश में मोबाइल फ़ोन या इंटरनेट पेनिट्रेशन लगातार बढ़ रहा है और लोग टीवी से ज़्यादा मोबाइल को टाइम देने लग गए हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में प्रसार भारती, ये पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एंटिटी है, इसने पिछले साल ये अनाउंस किया था कि हम आईआईटी कानपुर के साथ कोलैबोरेशन करके और direct to mobile phone concept पे काम करेंगे। इसका मतलब जो टीवी शोज़ हम इस पे देखते हैं, टीवी, जो टीवी शोज़ हम टीवी पे देखते हैं उनको सीधा मोबाइल पे मोबाइल नेटवर्क के थ्रू ट्रांसमिट करना। तो इसकी फिजिबिलिटी को चेक करने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा ये पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। अब दुख की बात यह है कि इस पैनल के चेयरमैन कौन है वो नाम दिया हुआ ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। बेसिकली इसमें बैंड जो है वो यूज़ किया जाएगा, फ्रिक्वेंसी बैंड, ठीक है, सिग्नल जो जाएंगे उसके लिए फ्रिक्वेंसी बैंड 526 से 582 मेगाहर्ट्ज़ का, ओके। और बाकी तो पैनल जो अपनी तरफ से रिकमेंडेशन देगा वो है ही। डायरेक्ट टू मोबाइल और 5G टेक्नोलॉजी, इन दोनों चीज़ों के ऊपर देखा जाएगा, क्योंकि अब आपको पता है 4G की बजाय 5G के ऑप्शंस अब चल रहे हैं। अब देखिए कितना क्या फाइनल होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो 5G की तरफ भी हम मूव कर रहे हैं, तो एडवांस टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट हो गई अपने आप ही। तो ये सारा सिनेरियो बताया जा रहा है, ठीक है। इसके आगे चाइना के सिचुआन में अर्थक्वेक आया है जिसकी वजह से 4 जनों की डेथ हो गई। तो सिचुआन की लोकेशन एक बार देख लेते हैं अपन। ये यहाँ पे मैप पे आप देख सकते हो सिचुआन, ठीक है। ये चाइना कैपिटल बीजिंग, यहाँ की कैपिटल म्यूली, ये आप देख लो अच्छे से, ठीक है। ये ये इंडिया का मैप इधर क्रॉप किया हुआ है, ये हमारा है, ठीक है जी। इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना। चलिए इसके आगे स्पोर्ट्स पेज की बात करें तो स्पोर्ट्स पेज पे इंडिया ने देखो जापान को 1-0 से हॉकी में हराया है एशिया कप में और ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। तो ये एक ध्यान रख लेना। इसके आगे बस इस डिस्कशन में जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो यहीं ख़त्म होती है। Thank you very much.